नमस्ते, मैं हूँ रजत और आज हम पड़ताल करेंगे भाजपा नेता नंद कुमार सिंग चोहान जो मध्य प्रदेश के खंडवा से सांसद है उनके एक वाइरल वयान की लोग दावा कर रहे हैं कि उन्होंने कहा है यूपी की महिलाओं के बारे में यूपी की महिलाओं साल भर में 52 बच्चे देती हैं हर हफते बच्चा देती हैं इस इस तरीके के उनके बयान सोशल मीडिया पर प्रचारित किये जा रहे हैं उनके वीडियो को दिखा कर सो कॉंग्रेस नेताओं ने और यूपी कॉंग्रेस के ओफिशल सोशल मीडिया हैंडल से ये वीडियो ट्वीट किया गया है इसमें भाजपास के सांसद नंद कुमार सिंग चोहान कहते दिख रहे हैं कि यूपी में ऐसी भी महिलाओं हैं जो हर हफते बच्चा देती हैं औ कॉंग्रेस के बरिष्ट नेता और आज्यसवा से सांसद दिख विजे सिंग ने 6 सेकंड के इस वीडियो को ट्वीट करते हुए लिखा है नंद कुमार जी को जो इस वीडियो पर आपके उत्तर प्रदेश की महिलाओं के बारे में बयान आ रहा है वह क्या सही है हम भी ऐसी महिलाओं के बारे में जानना चाहेंगे उत्तर प्रदेश कॉंग्रेस के ओफीशल फेस्बुक पेज से इस वीडियो को पोस्ट करते हुए लिखा गया है भाजपा से बेटी बचाओ उत्तर प्रदेश की महिलाओं के लिए भाजपा के विशर्म सांसद नंद कुमार सिंग जोहान का बयान शर्मनाग है महिलाओं के प्रती ऐसी सोच रखने वाले सांसद को कैसे कैसे उमीद की जा सकती है कि वो महिलाओं की सुरक्षा को लेकर समवेदनशील हो सकते हैं यूपी कॉंग्रेस के ओफिशल ट्विटर हैंडल से भी कॉंग्रेस नेता ललन कुमार ने ये वीडियो रिट्वीट किया है कॉंग्रेस प्रवक्ता सुरेंदर राजपूत ने भी ये वीडियो रिट्वीट किया है दिललन टॉप ने इस वाइरल दावे की परताल की हमार आधा अधूरा दिखाया गया था, असल में राहूल गांधी ने भी ये बात नहीं कही थी। दिखविजे सिंग के ट्वीट के रिप्लाई में एक ट्विटर यूजर एट तुफान एक्स्प्रेस ने नंद कुमार सिंग के वाइरल वीडियो का लंबा वर्जन डाला, वीडियो में नंद कुमार कह रहे हैं आज उन्होंने वीडियो में कहा है कि यूपी में ऐसी भी बहिला है जो हर हप्ते बच्चा देती है इस क्लू के आधार पर सर्च करने पर हमें टीवी नाइन भारत वर्ज की 24 अप्रैल 2019 की एक रिपोर्ट में हमें नंद कुमार सिंग की प्रेस से बात करने वाला पूरा वीडियो मिला मीडिया के एक सवाल में उन्होंने राहूल गांधी के वाइरल वीडियो का जिक्र करते हुए कहा कि राहूल गांधी एक वीडियो में ऐसा कह रहे हैं कि यूपी में ऐसी भी महिलाए हैं जो हफते में बच्चा देती हैं साल में 52 बच्चे देती हैं राहूल गांधी के इस वाइरल वीडियो की पड़ताल हम पहले भी कर चुके हैं राहूल गांधी का ये वीडियो 2011 का है राहूल गांधी के इस वीडियो का भी एक छोटा सा हिस्सा काट कर वाइरल किया गया था और उसमें राहूल गांधी यूपी में हो रहे ब्रश्टाचार की बात कर रहे थे क्योंकि वो किसी और चैनल की फोटेज है इसलिए हम आपको दिखा तो नहीं पाएंगे लेकिन बता देते हैं कि राहूल ने कहा क्या था राहूल ने कहा था जनरी सुरक्षा योजना एक प्रोग्राम है 1400 रुपे मिलते है महिलाओं को जब बच्चा होना होता है अस्पताल में हमने आर्टियाई मांगा आर्टियाई में हमें जो रिपोर्ट मिली उसमें योपी में ऐसी महिलाओं हैं जो हर सब्ता एक बच्चा पैदा कर सकती हैं ऐसी महिलाओं हैं जो साल में 52 बच्चे दे रही हैं एक ही नाम है 1400 रुपे हर सब्ता उसकी जेव में और ऐसी एक नहीं हजारों महिलाओं हैं तो ये राहूल गांधी का बयान था और कॉंग्रेस नेताओं की और से शियर किया गया बीजेपी सांसद नंद कुमार सिंग का वाइरल वीडियो भ्रामक है नंद कुमार सिंग ने यूपी की महिलाओं के बारे में कोई आमर्यादित टिपणी नहीं की है वो राहूल गांधी के एक वाइरल वीडियो का जिक्र कर रहे थे और राहूल गांधी के इस वीडियो के कुछ हिस्से को काट कर भ्रम फैलाया गया है राहूल गांधी ने भी कभी ऐसी बात नहीं की, राहूल गांधी ने कहा था, असल में वो जननी सुरक्षा योजना में फैले भष्टाचार की बात कर रहे थे और जिस वीडियो का जिक्र नंद कुमार सिंग ने किया, वो वीडियो 2011 का है, राहूल गांधी ने भी ऐसी कोई अमर्यादित टिपणी यूपी की महिलाओं के लिए नहीं की थी आपके लिए ये पड़ताल की है मेरे साथ योम ने अगर आप इस वीडियो को फेस्बूक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बूक के पड़ताल को जरूर लाइक करें अगर आप इसे यूट्यूब पर देख हैं तो हमारे YouTube चैनल पर ताल को जरूर सब्सक्राइब करें देखते रहे बने रहे हमारे साथ बहुत-बहुत शुक्रिया आपको सेहत मन बनाने हेल्ट की दुनिया के सब हाल बताने आपको आपकी बॉड़ी के और करीब लाने एक्सपर्ट के जरीए आपकी अवेर्नेस चमकानी तंद्रुस्त रहना होगा नई लट देखिए दिललन टॉपर सेहत सोंबार से शुक्रवार दुपहर एक बजे